I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Saba G health and beauty tips. Saba G health and beauty tips में एक बार फिर नई वीडियो में ढेर सारा खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे और अल्लाह पाक के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगी काली से काली, मैली से मैली गर्दन को गोरा चिट्टा, खूबसूरत और नरम मुलायम बनाने की एक ज़बरदस्ती home remedy. इस home remedy के इस्तेमाल से आपकी गर्दन जितनी भी ज़्यादा मैली कुचैली काली हो चुकी है, आप बहुत आसानी के साथ अपनी गर्दन की रंगत को साफ कर सकते हैं और बहुत खूबसूरत नरम मुलायम बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी गर्दन बहुत प्यारी दिखे, कि आप बार बार आईने में उसे देखें या छू के देखें कि कितनी प्यारी नरम मुलायम आपकी नेक हो जाती है, तो इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल करें। पसंद आए तो Like और शेयर भी ज़रूर करिएगा। स्टार्ट कर लेते हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए। एक बाउल में सबसे पहले हम ऐड करेंगे आधा चम्मच संदलवुड पाउडर, यानी कि संदल की लकड़ी का पाउडर। दूसरे नंबर पे हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा। तीसरे नंबर पे दो चुटकी ऐड करेंगे सॉल्ट यानी कि खाने का नमक, और लास्ट पे हम इसमें दो चम्मच ऐड करेंगे योगर्ट यानी कि दही। ठीक हो गया। और इन चारों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करते दौरान मैं आप दोस्तों से ये कहूँगी कि अगर आप आइंदा भी इस तरीके की वीडियोस मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटेड, तो मेरे चैनल को बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब कर लें। नीचे दिए गए सुर्ख बटन को क्लिक करें, साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल फ्री में मिल सके। यहाँ पे आपका पैक बन के हो जाता है तैयार। इसको थोड़ा सा रनी रखेंगे, थिक नहीं रखना है। कंसिस्टेंसी मैं आपको चेक करवा देती हूँ। इस पैक को आप फ्रिज के अंदर स्टोर भी कर सकते हैं और नेक्स्ट डे इसको दोबारा से अप्लाई भी कर सकते हैं। अगर आपको लगे ये थोड़ा सा ड्राई या थिक हो चुका है तो आप इसमें थोड़ा सा दही और ऐड करके इसको एक बार फिर से बीट करिए और इसको तैयार कर लीजिए। आपने डायरेक्ट इस अपनी गर्दन के ऊपर अप्लाई करना है और पंद्रह मिनट तक का इंतजार करना है। पंद्रह मिनट के लिए आप इसे अपनी गर्दन पर लगा रहने दें। इस पैक को आप अपनी गर्दन के अलावा जिस्म के किसी भी डार्क एरिया पर अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे दाग धब्बे, निशानात, डार्क पैचेस या मैल कुचैल हो, सिवाय चेहरे के। चेहरे पे आप इसे अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा ऐड किया है और आधा चम्मच बेकिंग सोडा हमारे चेहरे की स्किन के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। पंद्रह मिनट इंतजार करेंगे और पंद्रह मिनट के बाद आपको दिखाते हैं कि कुछ इस तरीके से ड्राई हो गया। अब इसको वॉश कर देंगे। वॉश करने के बाद का रिजल्ट आपके सामने है। पहली एप्लीकेशन के बाद आप काफ़ी विजिबल डिफरेंस देख पाएंगे अपनी नेक के ऊपर कि पहले से बहुत ज़्यादा लाइट हो चुकी होगी आपकी नेक। आप इसे अगर एक हफ्ता रेगुलर इस्तेमाल करें तो काली से काली गर्दन भी, काली से काली गर्दन भी बहुत ज़्यादा फेयर, ब्राइट और ग्लोइंग हो जाएगी। तो इसको जिस्म के किसी भी हिस्से पर आप अप्लाई कर सकते हैं, हाथ और पाँव पे भी अप्लाई किया जा सकता है। तो इसके साथ ही ये वीडियो अच्छी लगे तो Like और शेयर ज़रूर, और साथ में लेसन की तरफ चलते हैं। और लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि ज़िंदगी की असल खूबसूरती ये नहीं कि आप कितने खुश हैं, बल्कि ज़िंदगी की असल खूबसूरती तो ये है कि दूसरे आपसे कितना खुश हैं। अल्लाह पाक हमें दूसरों को खुश रखने की तौफीक अता फरमाए, हमारी ज़िंदगी में, आप सबकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करे। अपना, अपने वालिदैन का, अपनी सेहत, अपनी खूबसूरती और अपने प्यारे प्यारे बच्चों का भी ढेर सारा ख्याल रखिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।